सभी बच्चों को मेरा स्नेह भरा नमस्कार। प्यारे बच्चों, इस समय हम लोग ये धनुष भंग का जो चौथा दोहा और उसकी चौपाइयाँ हैं उसका व्याख्या पढ़ेंगे। इसके पहले हम लोग तीन खंड का अध्ययन कर चुके हैं, तो आइए इस खंड का अध्ययन किया जाए। देख देख रघुबीर तन सुर मनाव धरि धीर, भरे विलोचन प्रेम जल पुलकावली शरीर। नीके निरखी नयन भरी शोभा, पितु पुन सुमिर बहुरी मन क्षोभा। अहतात दारुण हठ ठानी, समुझति नहीं कछु लाभ न हानि। सचिव सभय सिख देई न को, बुद्ध समाज बड़ अनुचित होई। कह धन कुली सहु चाहि कठोरा, कह श्यामल मृदु गात किशोरा। विधि की भांति धरो उर धीरा, शिरसि सुमन कन विधि हीरा। सकल सभा कै मति भय भोरी, अब मोहि शंभु चापु गति तोरी। निज जड़ता लोगन पर डारी, होहि हरहु रघुपतहि निहारी। अति परिताप सीय मन माही, लव निमेष जुग सय सम जाही। लव निमेष जुग सय सम जाही। आइए अब इसका अर्थ देखते हैं। देख देख रघुवीर तन सुर मनाव धर धीर, भरे बिलोचन प्रेम जल पुलकावली शरीर। अर्थात सीता जी प्रभु श्री राम के तन शरीर को देख करके, देख देख रघुवीर तन, प्रभु श्री राम के शरीर को देख करके सुर मनाव धरि धीर, मन में धैर्य धारण करके सुर मनाव देवताओं से विनती कर रही हैं। भरे बिलोचन प्रेम जल पुलकावली शरीर, और उनके नेत्र में प्रेम का जल माने प्रेम रूपी आंसू है, और उनका शरीर पुलकावली माने रोमांचित हो रहा है, उनका शरीर रोमांचित हो रहा है। नीके निरख नयन भरी शोभा, पितु पनु सुमिर बहुरि मनु शोभा। और सीता श्री राम को नयन भरी मने अच्छी तरह से देख करके, उनके सौंदर्य को देख करके आनंद की अनुभूति कर रही हैं। लेकिन पितु पनु, पन मन होता है प्रण, प्रण यानी प्रतिज्ञा, लेकिन पिता के प्रतिज्ञा को सुमिर स्मरण करके बहुरी मन क्षोभा, उनके मन में बहुत क्षोभ उत्पन्न होता है, उनके मन में बहुत दुख उत्पन्न होता है। अहह तात दारुण हत ठानी, समुझत नहीं कछु लाभ न हानि। वह कहती हैं कि हे तात, हे पिताजी, दारुण हठ ठानी, आपने एक कठिन हठ ठान लिया है, एक कठिन प्रतिज्ञा कर लिया है। समुझत नहीं कछु लाभ न हानि, प्रतिज्ञा करते समय आप कुछ लाभ और हानि का विवेचना नहीं किए हैं, आप लाभ और हानि के बारे में नहीं सोचे हैं। सचिव सभय सिख देई न कोई, बुद्ध समाज बड़ अनुचित होई। करें सचिव और जो मंत्री थे, सभय भयभीत होकर के सिख न देई, उन्हें कोई समझा नहीं पाया। जो मंत्रीगण थे, हो सकता है कि उनके निर्णय से वे संतुष्ट न रहे हों, लेकिन भयभीत होकर के मेरे पिताजी को वो समझा नहीं पाए। बुद्ध समाज बड़ अनुचित होई, आज इस विद्वानों के समाज, बुद्ध समाज माने विद्वानों के समाज में बड़ा अनुचित हो रहा है। अर्थात एक सुकोमल राजकुमार को शिव धनुष तोड़ने की आज्ञा दिया जा रहा है, यह विद्वानों के समाज में बड़ा अनुचित हो रहा है। सीता जी आगे कहती हैं, कह धनु कुलिसहु चाहि कठोरा, कह श्यामल मृदुगात किशोरा। करें कहाँ जो है कुलिसहु मन होता है वज्र, कठोरा मन कठोर समझ रहे हैं, धनु मन धनुष। कहाँ वज्र के समान यह कठोर धनुष है, कहाँ श्यामल मृदुगात किशोरा, और कहाँ श्यामल का मतलब सांवले रंग के श्री राम से संबोधित है, और कहाँ सांवले रंग के श्री राम जो किशोरावस्था में अभी हैं और उनका शरीर बहुत कोमल है। मृदु गात, गात मन होता है शरीर, उनका शरीर बहुत कोमल है, मतलब एक किशोरावस्था के श्री राम का शरीर इतना कोमल है और दूसरी तरफ वज्र के समान कठोर शिव धनुष है, उसे तोड़ने की आज्ञा इस सुकोमल राजकुमार को दिया जा रहा है। विधि के भांति धरो उर धीरा, सिरस सुमन कनबेधी हीरा। सीता जी मन में विचार करती हैं कि हे विधाता, किस तरह से मैं अपने उर में, अपने हृदय में धैर्य धारण करूं। विधि कई भांति धरो उर धीरा, हे विधाता, हे ईश्वर, किस तरह से मैं, मैं अपने हृदय में धैर्य धारण करूं। कहीं सिरस सुमन, सिरस एक फूल का नाम है, बहुत कोमल फूल होता है, तो सिरस सुमन कन बेधी हीरा, कहीं सिरस की फूल से।
हीरा को छेदा जा सकता है? हीरा सबसे कठोर धातु माना जाता है। तो कह रहे हैं कि कहाँ एक कोमल शिरीष के फूल से हीरा को भेदा जा सकता है, हीरा को छेदा जा सकता है? यह असंभव है। उसी प्रकार से इस सुकोमल बालक से शिव धनुष को उठवाया जा रहा है। यह लग रहा है कि बिल्कुल यह अनीति का कार्य हो रहा है। सकल सभा कै भय भति भोरी, भय मति भय भोरी, अब मोहि शंभु चाप गति तोरी। वह कहती हैं कि सभी सभा की मति मारी गई है। भोरी माने भोली हो गई, बावली हो गई है। सभी सभा की मति बावरी हो गई, मतलब सभी सभा के लोग पागल हो गए हैं, उनकी मति मारी गई है। अब मोहि शंभु चाप गति तोरी, अब तो हे शंभु के शंभु चाप माने हे शिव धनुष, अब तो आप ही का एक आसरा है। गति माने आसरा, अब आप ही का एक आसरा है, आप ही कुछ कर सकते हैं। निज जड़ता लोगन पर डारी, होई हरहु रघुपतहि निहारी। कह रही है कि निज जड़ता माने अपनी जड़ता को, अपने भारीपन को क्या कर दीजिए, आप लोगों पर डाल दीजिए। निज जड़ता, जड़ता माने भारीपन, अपने भारीपन को यहाँ बैठे लोग हैं उन पर डाल दीजिए। और होई हरहु रघुपति निहारी, और रघुपति को देख करके माने श्री राम को देख करके जैसे हल्के हैं वो, जितने सुकोमल हैं, आप उतना ही हल्के हो जाइए। हे शिव धनुष, आप अपनी भारीपन को यहाँ के लोगों पर डाल दीजिए और रघुपति को देख करके, उनकी कोमलता को देख करके आप भी उतने ही हल्के हो जाइए। अति परिताप सीय मन माही, लव निमेष जुग सै सम जाही। और सीता के मन में बहुत संताप हो रहा, परिताप, सीता के मन में अत्यधिक संताप हो रहा, बहुत उनके मन में दुख हो रहा है। और लव निमेष जुग सै सम जाही, लव निमेष, निमेष कहते हैं जो आंख के पलक गिराने का जो समय होता है, निमेष पलक गिराना, और लव माने होता है क्षण, यानी पलक गिराने का जो क्षण होता है अर्थात एक क्षण। सीधा सीधा इसका अर्थ ले लेंगे कि एक क्षण सीता के लिए युग सै, सै मन होता है सौ, सौ युगों के समान व्यतीत हो रहा है। माने एक एक क्षण जब तक श्री राम शिव धनुष को नहीं तोड़ रहे हैं उस समय का एक एक क्षण सीता के लिए सौ युगों के समान बीत रहा है। यानी सीता चाह रही हैं कि कितना जल्दी श्री राम शिव धनुष को तोड़ दें ताकि हमारे मन की बेचैनी, हमारे मन का संताप दूर हो जाए। तो इस तरह से इसका व्याख्या कंप्लीट हुआ। काव्यगत सौंदर्य उसी तरह से रहेगा। अब इसके बाद हम लोग अगले वीडियो में अगले दोहे और चौपाइयों का अध्ययन करेंगे। एक बार पुनः आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।